A very good morning dear student. Today we will discuss food web. इसके पहले हमने यहाँ पर food chain डिस्कस किया है, जिसमें एक सीक्वेंस होता है। उस सीक्वेंस के तहत food chain बनती है। food web में ये एक नेटवर्क और इंटरकनेक्टेड यहाँ पर ये होता है। इकोलॉजी में हमने देखा है कि प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोज़र, ये तीन उसमें यहाँ पर ट्रॉफिक लेवल होते हैं और वो एक दूसरे से जब food as a food connect होते हैं उसको हम बोलते हैं food chain. अब ये food chain जब आपस में इंटरकनेक्टेड हो जाती है एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है और उस नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं food web. तो food web में बहुत सारी food chain इंटरकनेक्टेड होती हैं। वो हर एक ट्रॉफिक लेवल पे, चाहे वो प्रोड्यूसर हो, कंज्यूमर हो, डिकम्पोज़र हो, सभी लेवल पर वो आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं और एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बना लेती हैं, जिसको हम बोलते हैं food web. तो food web एक बहुत इम्पोर्टेंट है, इसमें हम साथ में नोट्स भी बना सकते हैं और उस चीज़ को हम समझ सकते हैं। अब इसमें हमने देखते हैं definition is it is a network of food chain where different types of organism are connected at different trophic level. तो यहाँ पर ये सारे के सारे जो भी डिफरेंट टाइप्स के ट्रॉफिक लेवल हैं, चाहे वो प्रोड्यूसर हो, कंज्यूमर हो या फिर डिकम्पोज़र हो, जब वो आपस में एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं, तो एक जालनुमा एक नेटवर्क जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको हम बोलते हैं food web. तो food web को समझते हैं। सबसे पहले देखिएगा यहाँ पर ये जो डिफरेंट टाइप्स की फूड चेन्स हमको अलग-अलग दिखाई दे रही हैं। It's start from grass, grassland ecosystem है, ये ग्रास से स्टार्ट होता है। अब ग्रास को खाने वाला कौन खाता है? ग्रास को खाने वाला ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर जो होता है वो उसको खा लेता है। ग्रास को खाने वाला माउस भी होता है, ग्रास को खाने वाला रैबिट भी होता है। तो अलग-अलग तरीके से का जो यहाँ पर हर्बीवोरस हैं वो रहते हैं और इनकी चेन बनती है। तो ग्रास से ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को खाने वाला बर्ड, बर्ड को खाने वाला स्नेक, स्नेक को खाने वाला हॉक। तो ये इस तरीके से यहाँ पर एक पूरी चेन आप देख रहे हैं कि ये इस तरीके से यहाँ से चल रही है।
अब ये दूसरी चेन भी इसमें बन सकती है, ग्रास को खाने वाला ग्रास होपर, ग्रास होपर को बर्ड खा रही है, ठीक है, पर उसको फ्रॉग भी खा सकता है, तो यहाँ पर वो फ्रॉग ने खा लिया उसको। अब यहाँ से एक दूसरी चेन चालू हो रही है, फ्रॉग, फ्रॉग से आउल, तो ये अलग तरीके की एक चेन चली और आउल को खाने वाला हॉक, जो कि यहाँ पर लास्ट में एंड हो जाता है। ये दूसरी चेन है, पर ये आपस में कैसा दिख रहा है, इंटरकनेक्टेड दिखाई दे रही हैं। तो ये एक नेटवर्क है। तीसरी यहाँ पर जो ग्रास को खाने वाला, यहाँ पर माउस, माउस को खाने वाला आउल और आउल को खाने वाला हॉक, जो कि यहाँ पर तीसरी आपको food chain दिखाई दे रही है। तो ये एक दूसरी चेन है, ये यहाँ पर एक अलग चेन है और एक लास्ट में भी एक और दिख रहा है कि ग्रास को खाने वाला रैबिट, रैबिट को खाने वाला फॉक्स। तो ये डिफरेंट टाइप्स का एक जाल जैसा बन जा रहा है। इस जाल को, इसमें बहुत सारे food chain कनेक्टेड है, इसको हम बोलते हैं food web. I hope इसके कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुए होंगे। यदि कहीं पे भी कोई भी डाउट है आप उसको कमेंट सेक्शन पर लिख सकते हैं, मैं ज़रूर आपके डाउट्स को क्लियर करूँगी। और दूसरे कोई भी टॉपिक जिस पे आप चाहते हैं कि वीडियोस बने, आप ज़रूर उसको लिख कर के भेजिएगा, मैं उस पर भी वीडियोस बनाऊंगी और आपके डाउट्स को क्लियर करूंगी।
Thanks for watching. Subscribe my channel and take care.